जिन्दगी के कई पहलू में परिक्षा होती है और मेरा बेटियों से निवेधन है साधी के दो चार पाँच साल परिक्षा बहुत चलती है मन नहीं लगता सब परिवार बुरा लगने लगता है लोग सिकाने भड़काने वाले लग जाते हैं परिवार तूटने लगता है इस प्रिक्षा की घड़ी में थोड़ा धेरे बांद कर एक बिलपत्री शंकरजी पर चड़ा कर जिसकी दंडी का मुख अशुक सुन्दरी की जगहा पर हो उसे चड़ा कर एक लोटा पानी उत्तर की और मुख करकर चड़ाना प्रारम कर देना धीरे धीरे परिवार में सेटल होना प्रारम हो जाएगा अशानिती समावा ये शान्ती का अनुभाव करा देगा बेल पत्री की डंडी का जो मुख है बेल पत्री की जो डंडी होती है उसका जो मुख होता है अगर उसको अशुक सुंदरी वाली जगा पर शिविलिंग पर चड़ाए और अशुक सुंदरी वाली जगा पर उसका मुख है और आप उत्तर की और मुखर कर जल चड़ा रहे हो तो ये निश्चित है उस घर में कितना भी कलेश मच रहा होगा लगवक आदे घरंटे के अंदर उस घर में शांती हो ही जाएगी सबक आपस में प्रेम बढ़ जाएगा थोड़ा समय अगर संगर्श का का सहता नहीं है कि संगर्श का समय नहीं आता आता है मनुष्य जीमाने मानों का शरीरे दो कारणों से मनुष्य का सरीन मिलता है एक भोग भोगने के लिए ये दूसरा भजन करने के लिए जब मनुष्य का सरीर ही दो कारणों से मिला है कि कर्म का भोग भोगो जो पूर्व में करकर आयो वैसा भोगना पड़ेगा तो बोगना और दूसरा भगमान का बजन करो तो ये दो कारणों से जो मनुष्य का सभी मिला है तो उसको तो बोगना उसको तो करना मिलेगा जरूर भोगना पर उसके लिए एक निवेदन है कि हम शिव की अराधना करकर ह हम भगमान संकर की इस्तूती करकर